हेलो गाइस, तो कैसे हो आप सब? मैं हूँ उमेश। तो गाइस काफ़ी टाइम के बाद मैं आज वीडियो बना रहा हूँ। तो गाइस किसी वजह से मैं वीडियो पे वीडियो नहीं बना पा रहा था, तो आज मैं अपने दर्शकों के लिए एक वीडियो लेके आया हूँ जिसमें मैं बताऊँगा FL studio के रिलेटेड बातें। तो गाइस इसमें मैं ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप किसी भी सॉन्ग, जैसे कोई हमने कोई कवर सॉन्ग गा रखा है या कोई कराओके सॉन्ग या कुछ भी हमने जैसे कि आ, कुछ भी गज़ल गा रखी है या कोई पोएट्री या कोई पोएम हमने बोल रखी है, तो उस जो हमारा एम पी थ्री ट्रैक तैयार हुआ है उसकी आवाज़ कम है और हमें बीच बीच में से काटना है। तो गाइस आज मैं बताऊंगा कि FL studio में कौन सा टूल्स है जिससे आवाज़ ज़्यादा और उसके सॉन्ग के बीच में से जितनी जगह है उसको काट सके। तो गाइस आपने पूरी वीडियो को अच्छी तरह देखना है तो आपको गाइस समझ आएगी। तो गाइस मैं क्षमा चाहता हूँ, मैं काफ़ी टाइम बाद वीडियो बनाने जा रहा हूँ। तो गाइस चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो आगा आप गाइस मुझे फॉलो करना और देखना कि कैसे मैं सिखाता हूँ। ठीक है गाइस।
हेलो गाइस, तो अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे आ गए हैं हम। तो गाइस यहाँ पे आके हमने पहले तो खोलना है FL studio. FL studio खोलने के बाद ऐसा इंटरफेस खुलेगा, उस पर हमने करना है सिलेक्ट ट्रैक को। ट्रैक सेलेक्ट करने के बाद गाइस यहाँ पे हमने सेलेक्ट करना है वो सॉन्ग जिसकी हम आवाज़ बढ़ाना चाहते हैं या बीच में से उसको काटना चाहते हैं। तो गाइस मैं एक सैंपल के तौर पे मैंने यूट्यूब से उठा रखा है एक मेल आलाप, जो कॉपीराइट नहीं आएगा इसमें, नो कॉपीराइट का सॉन्ग है ये। तो इसको मैं यहाँ से पेस्ट करके यहाँ पे इसको ट्रैक टू पे पेस्ट कर दूँगा, यहाँ पे छोड़ दूँगा। तो इस तरह यहाँ पे गाइस ये सॉन्ग आ जाएगा ट्रैक टू पे। हम इसको पहले तो प्ले करके देखेंगे ये कैसा चल रहा है, इसकी वॉल्यूम कैसे है। तो गाइस ये भी वैसे वॉल्यूम का बटन है, तो मैंने हेडफोन लगा रखे हैं तो ज़्यादा ऊंची आवाज़ पे मुझे पता नहीं लगेगा कि कितनी आवाज़ इसको चाहिए कितनी नहीं। फ़िलहाल तो मैंने इसको पहले भी प्ले करा था तो उसकी आवाज़ मुझे काफ़ी अच्छी लग रही, ठीक लग रही थी, काफ़ी ऊंची लग रही थी। तो फिर मैंने सैंपल के तौर पे आपको सिखाना है, इसलिए मुझे इसकी आवाज़ को ऊंचा करना पड़ेगा और। तो गाइस यहाँ पे मैं सॉन्ग करूँ, सॉन्ग को करूँगा प्ले।
तो गाइस आपने देखा यहाँ से अलाप शुरू हुआ, यहाँ पे आके अलाप ख़त्म हो गया, पर उसकी आवाज़ भी थोड़ी कम लग रही है। और दूसरी बात गाइस, जो ये वाला गैप है, ये वाला यहाँ से लेके यहाँ तक, इतना हमें काटना पड़ेगा। अगर आपका कोई भी सॉन्ग है, आपने सोचा कि यहाँ से इतना बड़ा हमने गैप डाल दिया तो उसको काटने के लिए कौन सा टूल यूज़ होगा, तो गाइस इसी में ये बताऊंगा कि कैसे उसको काट सकते हैं। तो गाइस यहाँ से लेके यहाँ तक काटना हो तो आपको गाइस कौन सा टूल यूज़ करना है। पहले तो गाइस हमने सीखना है कि इसकी आवाज़ को कैसे बढ़ाएं। तो गाइस यहाँ पे हमने पहले इसको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद गाइस पहली बात, ये इम्पोर्टेंट बात है, ये देखने वाली बात है कि जैसे ये देखो गाइस मैंने जो सॉन्ग ले रखा है उसकी रेशो देखो, इसका ग्राफ देखो इस सॉन्ग का। जैसे मैं नॉर्मलाइज पे क्लिक करता हूँ तो इसका ग्राफ बड़ा हो गया, मतलब कि इसकी आवाज़ की फ़्लो ज़्यादा होगी। अब इसकी आवाज़ थोड़ी सी फ़्लो में आएगी। फ़्लो में मतलब जैसे कि आवाज़ रहेगी वैसी, पर थोड़ी फ़्लो हो जाएगी, मतलब आवाज़ को थोड़ा सा बूस्ट मिल जाएगा। तो गाइस आपने ये तो सीख ही लिया कि कैसे यहाँ पे डबल क्लिक करना है। इसके ऊपर जो ये ब्लू वाली पट्टी है इस पर डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे नॉर्मलाइज पे क्लिक करना है। जैसे आप नॉर्मलाइज पे क्लिक करते हो तो गाइस इसकी रेशो भी चेंज हो जाती है और इसकी आवाज़ भी ऊंची हो जाती है। तो गाइस आपको प्ले करके बता देता हूँ, ये देखो आ, साथ में वो भी दिखा देता हूँ डबल क्लिक। जैसे इसकी आवाज़ प्ले की मैंने, इसकी आवाज़ बंद हो गई, कम हो गई, अब अब तेज़ हो जाएगी, कम कम, अब तेज़। तो गाइस हमने ये सीखा कि कैसे उसकी आवाज़ कम और ज़्यादा कैसे कर सकते हैं किसी भी सॉन्ग की। अगर आपने ज़्यादा और आवाज़ करनी है तो गाइस आप एक तो आपका सॉन्ग सेलेक्ट है, ट्रैक थ्री पर आपने राइट क्लिक कर देना है और सॉरी लेफ़्ट क्लिक कर देना है, तो इससे आवाज़ और ऊंची हो जाएगी क्योंकि इसके ट्रैक में दो सॉन्ग चलेंगे, इससे आवाज़ और ऊंची हो जाएगी। इसको आप फिर फाइल को सेव करके एम पी थ्री में कन्वर्ट करके तो आप इसको भी प्ले कर सकते हो। तो गाइस आपने क्या करना है, इसको काट देते हैं। वैसे तो आवाज़ बहुत ऊंची हो गई है। तो गाइस अब हमारी आगे हमारा ये था कि तो गाइस हम आ, मैं अब बताऊंगा कि कैसे अब जो इस गाने में जो स्पेस है, जैसे कि गाइस हमने कई वक्त कोई जैसे मैंने कोई भी गाना रिकॉर्ड करना है, करने के बाद मुझे लगता है कि हाँ अभी इसमें इतना गैप डल गया तो मुझे काटना है। तो गाइस वैसे भी इसमें बहुत गैप है, जैसे यहाँ से देखें हम दस पे है ना, तो यहाँ पे हम देखेंगे कि पंद्रह से थोड़ा सा आगे है। तो गाइस हमने क्या करना है, यहाँ पे टूल्स होता है सर गाइस, ये जैसे कि इस टूल का नाम है स्लाइस, यहाँ से इसको क्लिक करके यहाँ पे ऐसे लगा देना गाइस। उसके बाद यहाँ पे हमने सपोज यहाँ पे काटना है, इसको काटने के बाद यहाँ पे हमने इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ पे हमने राइट क्लिक कर देना है। तो गाइस हमारा ये सॉन्ग रेडी हो गया है, बीच में से कट गया है। तो जो सॉन्ग हमारा कटा है, अब उसकी जो भी फ्रिक्वेंसी लास्ट में जो भी अलाप चला है, वो जहाँ पे वो ख़त्म हो रहा है, उसके थोड़ा सा ऊपर लेके आना ताकि वहाँ से वो शुरू हो जाए। तो गाइस आपने देखा कि कैसे मैंने काटा, यहाँ से आपने देख लिया ये स्लाइस है। स्लाइस मतलब स्लाइस ये टूल्स है यहाँ से इसको काटने के लिए, और काटने के बाद दोनों जगह सेलेक्ट करनी है। उसके बाद यहाँ पे इसको क्लिक करने के लिए ट्रैक को सिलेक्ट करना है और वहाँ पे उसको राइट क्लिक कर देना है, यहाँ पे भी काटना है। तो गाइस ये हमारा हो गया काटने का सिस्टम, और अब हम इसको सुन के देखते हैं कि कैसा लगता है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे हम इसको करते हैं प्ले। तो गाइस देखा आपने कि कैसे सॉन्ग को काटा जाता है और कैसे अपने सॉन्ग को फ्लो में आवाज़ दी जाती है, जिससे आवाज़ हमारी बूस्ट हो जाती है। कोई भी सॉन्ग ही, चाहे हमने कुछ भी, जैसे हमने कोई भी कराओके सॉन्ग या कोई भी हमने कवर सॉन्ग या कुछ भी हमने गज़ल या कोई भी पोएम या कुछ भी हमने बोला है, तो उसकी आवाज़ को बढ़ाने के लिए ये ऑप्शन है। तो गाइस मैं ऑप्शन बहुत है बढ़ाने के लिए आवाज़। तो गाइस मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि कैसे कैसे और भी हम तरीक़ों से आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही गाइस, तो चलते हैं, thank you.